किसी भी देश में आधूनिक इंफ्रासेक्टर के विकास के लिए जो चीज सबसे जरूरी है वो है स्पीड और स्केल लेकिन दसकों तक हमारे हाँ ऐसी व्यवस्ता हैं रही कि अहम परियोजनाओं का पुरा होने में काफी देर हो जाती थी इस सुस्त रविया देश के विकास को भी प्रभावित करता रहा है आज के तेजी से बढ़ते हुए भारत में हमें स्पीड पर भी ध्यान देना होगा और स्केल पर भी इसलिए ही हमारी सरकार ने पी-एम गतिशक्ती नेशनल मास्ट्रल प्लान बनाया है हमने देखा है कि अक्सर परियोजनावन में देरी की वज़े होती है अलग-लग विवागों में अलग-लग मंतारों में सरकार में तालमेल की कमी इस वज़े से होता यह है कि जब बरसों के बाद कोई परियोजना पुरी हुपी होती है तो वो outdated हो जाती है उसकी प्रासंगिकता ही खत्म हो जाती है PM गतिशक्ती National Master Plan इनी सारे विरोधाबासों को दूर करने का काम करेगा जब एक integrated focus के साथ काम होगा हर stakeholder के पास परियाप्त जानकारी होगी तो हमारे project भी समय पर पूरे होने की संभावना बढ़ेगी इससे लोगों की दिक्कते भी कम होगी देश का पैसा भी बचेगा और लोगों को सुविधाय भी जादा मिलेगी